मानव मस्तिष्क के सबसे उल्लेखनीय पहलुओं में से एक है पैटर्न को पहचानना और उसका वर्णन करने की उसकी क्षमता। सबसे कठिन पैटर्न में से एक जिसे हमने समझने की कोशिश की है वो है द्रव गतिकी में विक्षोभ की अवधारणा। जर्मन भौतिकी शास्त्री वर्नर हाइजेनबर्ग ने कहा, जब मैं ईश्वर से मिलूंगा तो मैं दो सवाल पूछूंगा, सापेक्षता और विक्षोभ क्या है? मुझे भरोसा है कि उनके पास पहले के लिए एक उत्तर होगा। विक्षोभ को गणितीय रूप से समझना कठिन है, इसलिए उसके दिखने को दर्शाने के लिए हम कला का उपयोग कर सकते हैं। जून अठारह सौ नवासी में विंसेंट वैन गो ने सौ रमी द प्रोवांस में सेंट पॉल द मुसोल पागलखाने में अपने कमरे की खिड़की से सूर्योदय से ठीक पहले के दृश्य को चित्रित किया। वहां एक मानसिक रोग प्रकरण में अपने स्वयं के कान को विकृत करने के बाद वो भर्ती थे। द स्टारी नाइट उनके गोलाकार ब्रश स्ट्रोक एक रात के आकाश में चक्कर लगाते बादल और तारों की दलबंदी का चित्रण करते हैं। वैन गो अन्य प्रभाववादी प्रकाश की गतिविधियों को दिखाने के लिए अलग ढंग से प्रकाश प्रस्तुत करते थे। इसकी गति को पकड़ता हुआ लगता, मसलन सूर्य के प्रकाश के बिंदुओं से ढके जलाशय में या टिमटिमाती तारे की रोशनी में और नीले रात की आकाश गंगा में पिघलती है। ये प्रभाव प्रकाश की चमक और कैनवस पर रंगों में प्रकाश की तीव्रता से उत्पन्न होता है। प्रकाश की विषमता और गति को देखने वाला लेकिन रंग को न देखने वाले हमारे दृश्य कोर्टेक्स का अधिक आदिम भाग समान चमक वाले दो अलग-अलग रंगों के क्षेत्रों को एक साथ मिलाएगा, लेकिन हमारे मस्तिष्क का प्राइमेट उपविभाजन आपस में मिले बिना विषम रंगों को देखेगा। इन दो व्याख्याओं के एक साथ होने से कई प्रभाववादी कार्यों में प्रकाश स्पंदित होता, टिमटिमाता और अजीब तरह से विकर्ण होता प्रतीत होता है। ये और अन्य प्रभाववादी कार्य प्रकाश की चाल के बारे में आश्चर्यजनक रूप से वास्तविक चीजों को बदलने जल्दी किए गए प्रमुख ब्रश स्ट्रोक का उपयोग करते हैं। साठ वर्ष बाद रूसी गणितज्ञ आंड्रे कोलोमोग्रोव ने विक्षोभ की हमारी गणितीय समझ को और भी बढ़ा दिया, जब उन्होंने प्रस्तावित किया कि एक उथल-पुथल भरे द्रव में ऊर्जा लंबाई आर के अनुपात में आर की घात पांच बटे तीन में परिवर्तनशील होती है। प्रायोगिक मापों से पता चलता है कि कोलोमोग्रोव विक्षोभ प्रवाह के काम करने के तरीके के काफी करीब थे। हालांकि विक्षोभ का पूरा विवरण भौतिकी में अनसुलझी समस्याओं में से एक रह गया था। ऊर्जा झरना बनने पर एक विक्षोभ प्रवाह खुद के समान होता है। बड़े बवंडर अपनी ऊर्जा छोटे बवंडरों को हस्तांतरित करते हैं जो अन्य पैमानों पर वैसा ही काम करते हैं। इसके उदाहरणों में बृहस्पति के शानदार लाल स्पॉट, बादलों का निर्माण और इंटरस्टेलर धूल कण शामिल हैं। 2004 में हबल स्पेस टेलीस्कोप से वैज्ञानिकों ने एक तारे के चारों ओर धूल और गैस के दूर के बादल के किनारे देखे और इसने उन्हें वैन गो की स्टारी नाइट्स की याद दिला दी। इसने मैक्सिको, स्पेन और इंग्लैंड के वैज्ञानिकों को वैन गो के चित्रों में चमक का विस्तार से अध्ययन करने को प्रेरित किया।
उन्होंने पाया कि वैन गॉग के कई चित्रों में कोलमोगोरोव के समीकरण के बहुत निकट विक्षोभ द्रव संरचनाओं का एक अलग पैटर्न छिपा हुआ है। शोधकर्ताओं ने पेंटिंग्स को डिजिटल रूप दिया और ये मापा कि किन्हीं दो पिक्सलों के बीच चमक कैसे बदलती है। पिक्सल पृथक्करण के लिए मापे गए वक्रों से उन्होंने निष्कर्ष निकाला कि वैन गॉग के मानसिक उद्विग्नता की अवधि के चित्र द्रव विक्षोभ के समान उल्लेखनीय रूप से व्यवहार करते हैं। वैन गॉग के जीवन में एक शांत अवधि के दौरान बनाए गए पाइप के साथ उनके आत्मचित्र ने इस संगतता का कोई संकेत नहीं दिखाया और न ही अन्य कलाकारों का काम जो पहली नजर में उतना ही विक्षोभित लग रहा था जैसे म्यूनिक का द स्क्रीम. हालाँकि ये कहना बहुत आसान है कि वैन गॉग की विक्षोभित प्रतिभा ने उन्हें विक्षोभ का चित्रण करने में सक्षम बनाया। इस तथ्य की उत्साही सुंदरता को सटीक रूप से व्यक्त करना भी बहुत मुश्किल है कि तीव्र पीड़ा की अवधि में वैन गॉग किस तरह से प्रकृति द्वारा मानव जाति के समक्ष प्रस्तुत अब तक की सबसे कठिन अवधारणाओं को देख सकने और प्रस्तुत कर पाने और गति, द्रव और प्रकाश के सबसे गहरे रहस्यों को अपने मन की आँखों से देख पाने में सक्षम हो पाए थे। अगर आप सीखना जारी रखना चाहते हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, जुड़े रहें और जिज्ञासु बने रहें।